तो आज हम डिसक्स करेंगे आपकी एक्सराइज 13.1 फर्स्ट तो आपने 13.1 फर्स्ट आपका क्या कह रहा है उसने बोला एप्लास्टिक बोक्स इस 1.5 मीटर लोग तो जो जो चीजे आपको पता हैं वो लिख लो लेंथ is equal to 1.5 मीटर वाइड ब्रेथ इस गिवन तो बी 1.25 मीटर एंड 65 सेंटीमीटर डीप जितनी डीप होती है वो उसकी क्या होती है बिटा हाइट क्या होती है हाइट क्या होती है हाइट तो यहां से क्या आगे देट हाइट is equal to 65 सेंटीमीटर अगर इसको मीटर में 0.65 meter It is open at the top वो top से क्या है open तीन dimension आपको given है, it means कैसी form है cuboid, तीनों की तीनों क्या है, अलग, देखो length, breadth और height ठीक है, length, breadth और height जिसमें तीन चीजे होती है, वो क्या होती है cuboid, और तीनों क्या है, different तीनों चीजे क्या है, different तो किसी shape होगी, cuboid, clear तो उसनी बोला, we have to find the area of the sheet required for making that box उस box को बनाने में total कितना area मतब कितना area उस box की sheet के लिए लगेगा उसकी box को बनाने तो उसके लिए sheet लगेगी उस sheet का कितना area लगेगा सबसे बड़ी बात उसनी बोला, it is open at the top क्या बोला, it is open at the top ध्यान से देखना बेटा बहुत simple question है this is your box, box के उपर वाला part नहीं है, यहां से वो क्या है, open मैंने आपको बहुत clearly एक चीज बताई थी अगर आपने ये वाली चीज निकालनी है तो ये क्या होते है, सिर्फ ये वाली, साइडो वाली, देखो बेटा ये boundary ये क्या होती है, CSA ये क्या होती है, CSA क्या होती है, card surface area अगर ये वाली और top वाली दोनों चीजें मिल जाए तो वो क्या बन जाता है, total surface area तो ध्यान से देखना, अगर इस वाले area में, यानि कि CSA में, क्या add कर दू, ये वाला area, तो क्या बन जाएगा आपका, जो आपको चाहिए वाई, क्योंकि top से तो open है तो ध्यान से देखना, ये वाला CSA, plus, निच्चे क्या-क्या लगी हुए, this is your breadth और this is your length तो length into breadth किसका area मिलेगा, सर्फ bottom का, तो bottom का area plus CSA of net, तो क्या आगे यहाँ से, तो क्या आजेगा area of sheet required क्या आजेगा यहाँ से CSA of cuboid plus plus L into B, reason पता चल गया जो bottom है, bottom भी आपकी क्या है, cover, तो CSA क्या हो तबिटा, 2H into L plus B, और plus L into B, clear values given है, put कर दो 2 into, H is given to be 0.65 तो 65 by 100, ऐसे ही L की value क्या है 15 by 10 plus, यह आगया 125 by 100, प्लस, यहाँ से आपका क्या आगया, L into B, तो 15 by 10 into 25 by, 125 by 100, चीक है जो आपकी पास है, solve कर दो, देखो 12, 1, 5, 1 is a 5 and 1, 6 1, 5 is a 5, 1, 2 is a 2, 1, यह 5, यह 7, यह 8, यह 1, तो कितना आगया यहाँ से, 1, 8, 7, 5 by 1000, तो बिटा, इसको लिखरे हैं उपर, देखो, यहाँ से क्या बना, 2 into 65 by 100 into 275 by 100 plus 1875 by 1000 करो बिटा, इसको solve 65 into 2, 2, 5 is a 10 2, 6 to 12 and 1, 30 130, 130 की multiply 275 से, देखो 0 तो से करने की जरत नहीं है, 13 से 35 से 15, 1, 3, 7 से 21 and 1, 22 2, 3, 2 से 6 और 2, 8 यह 5, यह 7, यह 2, तो यह बन गया 5, 7, 7 और 7, 14 and 1, 15 यहाँ से आपका 357, 5, 0 357, 5, 0 और बाए में, 1, 2, 3, 4 plus 1875 by 1, 2, 3 तो धिहान से देखना बेटा, LCM अगर लोंगी यहाँ से तो यह कितना आ गया 1, 2, 3, 4, 0 तो यहाँ से as it is 35750 plus इसके साथ 108 हुजेगी 750 करदो plus 35750 18750 0, 5, 5, 10 7, 7, 14 and 1, 15 1 8, 8 and 6, 14 1, 3, 4, 5 तो कितना आ गया 5, 4, 5, 00 5, 4, 5, 00 और बाए में 1, 2, 3, 4 Cancel out तो क्या आ गया यहाँ से 5.45 cm square Clear? Next question आपका इसी के अंदर क्या कहरा धियान से देखो We have to find the cost of the sheet for it If the sheet measuring 1 cm, 1 m square Cost for, sorry, cm निये meter है क्योंकि सारा question meter में 1 m square cost rupees 120 तो second के लिए देखो बेटा Cost for 1 m square is equal to 20 rupees So, we have to find out the value for 5.4 m square So, what is the cost for 5.4 m, 4, 5 m square It means 4, 45 by 100 into 20 0 से आपका 0 के इसे लाउट कर दो multiply 2, 5 जा 10 2, 4 जा 8 in 1 9, 2, 5 जा 10 और बाए में क्या है 10 0 से 0 के इसे लाउट तो कितना आ गया 109 rupees कितना आ गया 109 rupees तो ये था आपका complete question number first I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe Thank you so much